नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे Rajasthan Gk के 110 क्वेश्चंस की, जो कि सभी एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें Rajasthan history, geography and art and culture से लिए गए सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सूर्य नगरी के नाम से प्रसिद्ध जिला कौन सा है? तो दोस्तों सूर्य नगरी के नाम से प्रसिद्ध जिला है जोधपुर। कौन सा जिला है? जोधपुर जिले को सूर्य नगरी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में कुल कितने संभाग है? तो दोस्तों राजस्थान में कुल सात संभाग है। कितने संभाग है? सात संभाग है। सात संभाग कौन कौन से हैं? एक आता है जयपुर संभाग, कौन सा? जयपुर संभाग। दूसरा है जोधपुर संभाग, दूसरा कौन सा है? जोधपुर संभाग। तीसरे नंबर पर बात करें तो तीसरे नंबर पर आता है भरतपुर संभाग। कौन सा संभाग है? भरतपुर संभाग। चौथे नंबर पर बात करते हैं तो चौथे नंबर पर आ जाता है अजमेर। कौन सा है? अजमेर। पांचवें नंबर पर बात करें तो कोटा संभाग। छठवें नंबर पर बात करते हैं तो दोस्तों छठवें नंबर पर आता है बीकानेर, बीकानेर संभाग। और सातवें नंबर पर आ जाता है उदयपुर। तो इस प्रकार से कुल सात संभाग है। कौन कौन से हैं सात? जयपुर संभाग, जोधपुर संभाग, भरतपुर संभाग, अजमेर संभाग, कोटा संभाग, बीकानेर संभाग व उदयपुर संभाग। तो कुल कितने संभाग है राजस्थान में? सात संभाग है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, डांग की रानी के नाम से किस जिले को जाना जाता है? तो दोस्तों डांग की रानी के नाम से करौली जिले को जाना जाता है। कौन से जिले को जाना जाता है डांग की रानी के नाम से? करौली जिले को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा करौली। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, रेड डायमंड के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों रेड डायमंड के नाम से धौलपुर जिले को जाना जाता है। कौन से जिले को जाना जाता है? धौलपुर जिले को रेड डायमंड के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा है, आधुनिक भारत का भागीरथ किसे कहा जाता है? तो दोस्तों आधुनिक भारत का भागीरथ कहा जाता है महाराजा गंगा सिंह को। किसको कहते हैं? महाराजा गंगा सिंह को। अगला क्वेश्चन दे रखा है, चंदन के चितेरे के नाम से प्रसिद्ध है। तो दोस्तों चंदन के चितेरे के नाम से पवन जांगिड़ प्रसिद्ध है। कौन प्रसिद्ध है? पवन जांगिड़ चंदन के चितेरे के नाम से प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, क्लोथ आर्ट का परिणता किसे कहा जाता है? तो दोस्तों क्लोथ, क्लोथ आर्ट का परिणता कहा जाता है कैलाश जागोटिया को। किसको कहते हैं? कैलाश जागोटिया को। अगला क्वेश्चन दे रखा है, पूर्वी राजस्थान का प्रवेश द्वार कौन सा जिला कहलाता है? तो दोस्तों पूर्वी राजस्थान का प्रवेश द्वार है वह धौलपुर जिला कहलाता है। कौन सा जिला कहलाता है? धौलपुर जिला। अगला क्वेश्चन, दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले संभाग कौन से हैं? तो दोस्तों राजस्थान के अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले संभाग है बीकानेर और जोधपुर। कौन से संभाग है? बीकानेर और जोधपुर। अगला क्वेश्चन दे रखा है, दा साहब के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों दा साहब के नाम से हरू हरिभाऊ उपाध्याय को जाना जाता है। किसको जाना जाता है? हरिभाऊ उपाध्याय को। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का गांधी किसे कहते हैं? तो दोस्तों राजस्थान का गांधी कहा जाता है गोकुलभाई भट्ट को। किसको कहते हैं? गोकुलभाई भट्ट को। अगला क्वेश्चन दे रखा है, अलवर का रसखान किसे कहते हैं? तो दोस्तों अलवर का रसखान है वह अली बख्श को कहा जाता है। किसको कहते हैं? अली बख्श को। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का मक्का किसे कहते हैं? तो दोस्तों राजस्थान का मक्का कहा जाता है अजमेर को। कौन कौन से जिले को कहते हैं? अजमेर जिले को राजस्थान का मक्का कहा जाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का नाका किसे कहते हैं? तो दोस्तों राजस्थान का नाका कहलाता है अजमेर। कौन सा जिला कहलाता है? अजमेर। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजपूताना की कुंजी किसे कहते हैं? तो दोस्तों राजपूताना की कुंजी कहलाती है अजमेर। कौन सा जिला कहलाता है? अजमेर जिला राज, राजपूताना की कुंजी कहते हैं। राजपूताना की कुंजी किस जिले को कहते हैं? अजमेर को। अगला क्वेश्चन दे रखा है, ऊंट की कौन सी नस्ल सबसे ज्यादा सुंदर है? तो दोस्तों नाचना नस्ल आती है, वह ऊंट की सबसे सुंदर नस्ल होती है, सबसे ज्यादा सुंदर नस्ल होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नाचना नस्ल। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, ऊंट के गले का आभूषण क्या कहलाता है? तो दोस्तों जो ऊंट के गले में आभूषण पहनाया जाता है उसको गोरबंद के नाम से जाना जाता है। उस आभूषण को किस नाम से जाना जाता है? गोरबंद के नाम से। अगला क्वेश्चन दे रखा है, रंगश्री के द्वीप कहाँ स्थित है? तो दोस्तों रंगश्री के द्वीप है जयपुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? जयपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन दे रखा है, आइसलैंड ऑफ गैलोरी के नाम से प्रसिद्ध है। तो दोस्तों आइसलैंड ऑफ गैलोरी के नाम से जयपुर प्रसिद्ध है। कौन सा जिला प्रसिद्ध है? जयपुर जिला प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का गुलाबी नगरी कहलाता है। तो दोस्तों जयपुर को गुलाबी नगरी के नाम से जाना जाता है। राजस्थान की जो राजधानी है जयपुर, उसको गुलाबी नगरी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ स्थित है? तो दोस्तों राजस्थान राज्य अभिलेखागार है वह बीकानेर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? बीकानेर में। अगला क्वेश्चन दे रखा है, लोक देवताओं के पुष्प कमल किसे कहा जाता है? तो दोस्तों लोक कलाओं के, यहाँ क्या दे रखा है, लोक कलाओं के पुष्प कमल किसे कहा जाता है? तो दोस्तों देवीलाल सामर को। किसको कहा जाता है? देवीलाल सामर को लोक कलाओं के पुष्प कमल कहा जाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा है, मारवाड़ के किसानों का मसीहा किसे कहा जाता है? तो दोस्तों मारवाड़ के किसान है उनका मसीहा कहा जाता है पूनम चंद बिश्नोई को। किसको कहते हैं? पूनम चंद बिश्नोई को। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के इतिहास का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? तो दोस्तों राजस्थान के इतिहास का भीष्म पितामह कहा जाता है कर्नल जेम्स टोड को। किसको कहते हैं? कर्नल जेम्स टोड को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नल जेम्स टोड। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का स्कॉटलैंड के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों राजस्थान का स्कॉटलैंड के नाम से जाना जाता है अलवर को। किस जिले को जाना जाता है? अलवर जिले को राजस्थान का स्कॉटलैंड के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के थर्मोपल्ली के नाम से जानी जाती है। तो दोस्तों हल्दीघाटी राजसमंद है, वह राजस्थान की थर्मोपल्ली के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का मैराथन किसे कहते हैं? तो दोस्तों दिवेर घाटी है उसको राजस्थान का मैराथन कहा जाता है। राजसमंद में है दिवेर घाटी, उसको मैराथन के नाम से जाना जाता है, राजस्थान का मैराथन। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का हृदय किसे कहते हैं? तो दोस्तों अजमेर को राजस्थान का हृदय कहा जाता है। कौन से जिले को? अजमेर जिले को राजस्थान का हृदय कहा जाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा, पूर्वी राजस्थान का कश्मीर कहलाता है। तो दोस्तों पूर्वी राजस्थान है उसका कश्मीर अलवर जिला कहलाता है। कौन सा जिला कहलाता है? अलवर जिला पूर्वी राजस्थान का कश्मीर कहलाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा, पूर्व का पेरिस के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों पूर्व का पेरिस जयपुर को कहते हैं। किसको कहते हैं? जयपुर को पूर्व का पेरिस के नाम से जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जयपुर। अगला क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर इकतीस दे रखा है, राजस्थान का पंजाब किसे कहते हैं? तो सांचौर जालोर उसको पंजाब के नाम से जाना जाता है। राजस्थान का पंजाब कौन सा कहलाता है, कौन सा जिला कहलाता है? जालोर, जो कि कहाँ पड़ता है? सांचौर जालोर को किस नाम से जाना जाता है? राजस्थान के पंजाब के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान की देवनगरी के नाम से किस जिले को जाना जाता है? तो दोस्तों राजस्थान की देवनगरी के नाम से सिरोही जिले को जाना जाता है। कौन से जिले को? सिरोही जिले को राजस्थान की देवनगरी के नाम से जाना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का शिमला कौन सा जिला कहलाता है? तो दोस्तों राजस्थान का शिमला है वह माउंट आबू कहलाता है। कौन सा जिला? सिरोही। सिरोही जिला है वह राजस्थान का शिमला कहलाता है। सिरोही में कौन सा स्थान है? माउंट आबू। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, भारत का पेरिस कौन सा जिला है? तो दोस्तों भारत का पेरिस है वह जयपुर जिला कहलाता है। भारत का पेरिस कौन सा जिला कहलाता है? जयपुर जिला। अगला क्वेश्चन दे रखा, सिंधु सभ्यता की तर्ज पर बसा नगर कौन सा है? तो दोस्तों सिंधु सभ्यता की तर्ज पर बसा हुआ नगर है जयपुर। कौन सा नगर है? जयपुर। अगला क्वेश्चन दे रखा, मंकी वैली के नाम से प्रसिद्ध है। तो दोस्तों मंकी वैली के नाम से गलता, जो कि कहाँ पड़ता है? जयपुर में। तो गलता जयपुर प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, राजस्थान में ऑपरेशन खेजड़ा नामक अभियान कब चलाया गया? तो दोस्तों राजस्थान में ऑपरेशन खेजड़ा नामक अभियान है वह सन उन्नीस सौ इक्यानवे में चला गया था। कब चलाया गया था? सन उन्नीस सौ इक्यानवे में चलाया गया था। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है? तो दोस्तों राजस्थान का राज्य खेल है बास्केटबॉल। कौन सा खेल है? बास्केटबॉल। अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान के किस जिले की आकृति धनुषाकार है? तो दोस्तों राजस्थान के दौसा जिला है उसकी आकृति धनुषाकार है। किस प्रकार से है? धनुषा प्रकार की। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है फाउंटेन व माउंटेन के नाम से कौन सा शहर प्रसिद्ध है? तो दोस्तों फाउंटेन व माउंटेन के नाम से उदयपुर को जाना जाता है। कौन से शहर को जाना जाता है? उदयपुर को फाउंटेन व माउंटेन के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान का ताजमहल कहलाता है। तो दोस्तों राजस्थान का ताजमहल है वह जसवंत थड़ा कहलाता है। कौन सा कहलाता है? जसवंत थड़ा। अगला क्वेश्चन दे रखा है मारवाड़ का अमृत सरोवर कहलाता है। तो दोस्तों मारवाड़ का अमृत सरोवर कहलाता है जवाई बांध। कौन सा बांध? जवाई बांध। अगला क्वेश्चन दे रखा है खंभों का नगर कहलाता है। तो दोस्तों रणकपुर है वह खंभों का नगर कहलाता है। कौन सा कहलाता है? रणकपुर, जो कि कहाँ पड़ता है? पाली में। अगला क्वेश्चन दे रखा है तीर्थों का भांजा के नाम से प्रसिद्ध है। तो दोस्तों तीर्थों का भांजा के नाम से मचकुंड धौलपुर प्रसिद्ध है। कौन प्रसिद्ध है? मचकुंड धौलपुर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान का प्रवेश द्वार कहलाता है। तो दोस्तों राजस्थान का प्रवेश द्वार कहलाता है भरतपुर। कौन सा जिला कहलाता है? भरतपुर जिला राजस्थान का प्रवेश द्वार कहलाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है जलमहलों की नगरी के नाम से प्रसिद्ध है। तो दोस्तों डीग भरतपुर है वह जलमहलों की नगरी के नाम से प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन दे रखा है फुहारों के नगर नगरी के नाम से प्रसिद्ध है। तो फुहारों के नगरी के नाम से कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भरतपुर, डीग भरतपुर। अगला क्वेश्चन दे रखा है एशिया का वियना कौन सा शहर कहलाता है? तो दोस्तों एशिया का वियना है वह उदयपुर कहलाता है। कौन सा कहलाता है? वियना, उदयपुर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान की जिंक नगरी के नाम से प्रसिद्ध जिला कौन सा है? तो दोस्तों राजस्थान की जिंक नगरी के नाम से उदयपुर जिला प्रसिद्ध है। कौन सा जिला प्रसिद्ध है? उदयपुर जिला प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान के किस संभाग की आकृति जम्मू कश्मीर के समान है? जम्मू कश्मीर के समान कौन सी किस संभाग की आकृति है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अज, अजमेर संभाग की। राइट आंसर क्या होगा? अजमेर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा बाड़मेर जिले की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों बाणभट्ट ने बाड़मेर जिले की स्थापना की थी। किसने की थी? बाणभट्ट ने, सॉरी बागभट्ट ने। किसने की थी? बागभट्ट ने। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा बास्केटबॉल को राज्य खेल का दर्जा कब मिला था? तो दोस्तों बास्केटबॉल को राज्य का दर्जा, राज्य खेल का दर्जा 1948 में मिला था। कब मिला था? सन 1948 में। अगला क्वेश्चन, तो दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है अंतर्राष्ट्रीय सीमा के नजदीक संभागीय मुख्यालय कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बीकानेर। कौन सा मुख्यालय है? बीकानेर। अगला क्वेश्चन दे रखा अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर के दूर, अंतर्राष्ट्रीय सीमा के दूर संभागीय मुख्यालय कौन सा है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय सीमा के दूर संभागीय मुख्यालय है जोधपुर। कौन सा मुख्यालय है? जोधपुर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड का मुख्यालय है वह जयपुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? जयपुर में। अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान का नेहरू किसे कहा जाता है? तो राजस्थान का नेहरू कहा जाता है पंडित युगल किशोर चतुर्वेदी को। किसको कहते हैं? पंडित युगल किशोर चतुर्वेदी को। अगला क्वेश्चन दे रखा जोधपुर का तानसेन किसे कहा जाता है? जोधपुर का तानसेन है वह किसे कहा जाता है? तो दोस्तों अली अकबर खान को कहा जाता है। किसको कहते हैं? अली अकबर खान को। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा लाख का बेजोड़ शिल्पी के नाम से प्रसिद्ध है। तो दोस्तों लाख का बेजोड़ शिल्पी के नाम से आयज मोहम्मद प्रसिद्ध है। कौन प्रसिद्ध है? आयज मोहम्मद। अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान के अबरक नगरी के नाम से प्रसिद्ध जिला कौन सा है? तो राजस्थान के अबरक नगरी के नाम से प्रसिद्ध जिला है वह भीलवाड़ा है। कौन सा जिला है? भीलवाड़ा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान का आधुनिक मैनचेस्टर कहलाता है। तो राजस्थान का आधुनिक मैनचेस्टर है वह भीलवाड़ा कहलाता है। कौन सा जिला कहलाता है? भीलवाड़ा। अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान का कानपुर कहलाता है। तो राजस्थान का कानपुर है वह कोटा जिला कहलाता है। कौन सा जिला कहलाता है? कोटा। अगला क्वेश्चन दे रखा अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर क्षेत्रफल में बड़ा संभाग कौन सा है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर क्षेत्रफल में बड़ा संभाग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जोधपुर। कौन सा क्षेत्रफल में बड़ा संभाग कौन सा है? जोधपुर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो दोस्तों राजस्थान का शास्त्रीय नृत्य है वह कथक है। कौन क्या है? कथक है। अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान की विधि नगरी के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों राजस्थान की विधि नगरी है वह जोधपुर को जाना जाता है। विधि नगरी के नाम से किसको जाना जाता है? जोधपुर को। अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान की प्रहरी मीनार कहाँ स्थित है? तो दोस्तों राजस्थान की प्रहरी मीनार है वह एक थंबा महल जोधपुर में है। कहाँ पर है? एक थंबा महल जोधपुर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान का भुवनेश्वर का कहलाता है। तो राजस्थान का भुवनेश्वर है वह ओसिया जोधपुर कहलाता है। कौन सा कहलाता है? ओसिया जोधपुर। अगला क्वेश्चन दे रखा ऊंट का, ऊंट को राज्य पशु अर्थात पशुधन श्रेणी का दर्जा कब मिला? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 19 सितंबर 2014 को। कब मिला था? 19 सितंबर 2014 को। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा ऊंट का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो दोस्तों कैमलिन के नाम से जाना जाता है। ऊंट का वैज्ञानिक नाम क्या है? कैमलिन। अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम का मुख्यालय जयपुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? जयपुर में। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान का कौन सा जिला मरु प्रदेश के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों राजस्थान का जोधपुर जिला है वह मरु प्रदेश के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा रेगिस्तान का केंद्र कहलाता है। तो रेगिस्तान का केंद्र कहलाता है जोधपुर। रेगिस्तान का केंद्र कौन सा जिला कहलाता है? जोधपुर। अगला क्वेश्चन दे रखा भारत की वेर की राजधानी का कहलाती है। राजस्थान की सॉरी भारत की वेर की राजधानी कहलाता है? तो दोस्तों भारत की वेर की राजधानी जोधपुर कहलाता है। कौन सा जिला कहलाता है? जोधपुर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, गोडावण के स्थानीय भाषा में नाम क्या है? गोडावण को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसको सोनचिड़ी व शर्मिला पक्षी कहा जाता है। इसको क्या कहते हैं? इसको सोनचिड़ी भी कहते हैं व शर्मिला भी कहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा सोनचिड़ी या शर्मिला। अगला क्वेश्चन दे रखा है, गोडावण को हाड़ौती भाषा में किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों गोडावण है उसको हाड़ौती भाषा में माल मोरडी के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? माल मोरडी के नाम से। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है गोडावण के प्रजनन, अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है? गोडावण के प्रजनन हेतु कौन सा जंतुआलय प्रसिद्ध है? तो दोस्तों गोडावण के प्रजनन हेतु जोधपुर जंतुआलय प्रसिद्ध है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जोधपुर। अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान खाद्य ग्रामोद्योग बोर्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो राजस्थान खाद्य ग्रामोद्योग बोर्ड का मुख्यालय जयपुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? जयपुर में। अगला क्वेश्चन दे रखा है श्री गंगानगर जिले की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों श्री गंगानगर जिले की स्थापना महाराजा गंगा सिंह ने की थी। किसने की थी? महाराजा गंगा सिंह ने। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा पूर्व का वेनिस के नाम से कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उदयपुर है, वह पूर्व के वेनिस के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान के किस जिले को झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों राजस्थान का उदयपुर जिला है उसको झीलों की नगरी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन दे रखा भीलों की नगरी के नाम से कौन सा जिला जाना जाता है? तो दोस्तों भीलों की नगरी के नाम से भी उदयपुर को जाना जाता है। राइट आंसर हो जाएगा उदयपुर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा बीकानेर जिले की स्थापना किस शासक ने की थी? तो बीकानेर की स्थापना राव बीका ने की थी। किसने की थी? राव बीका ने। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है कोटा जिले के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों माधो सिंह कोटा जिले के संस्थापक थे। कौन थे? माधो सिंह। अगला क्वेश्चन दे रखा है राज्य को मेवा नगर किस जिले को कहते हैं? राज्य का मेवा नगर है वह किस जिले को कहा जाता है? तो नाकोड़ा बाड़मेर को राज्य का मेवा नगर कहते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा मरुस्थल का प्रवेश द्वार कहलाता है। तो दोस्तों मरुस्थल का प्रवेश द्वार है वह जोधपुर जिला कहलाता है। कौन सा जिला कहलाता है? मरुस्थल का प्रवेश द्वार जोधपुर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान का कौन सा जिला सूर्य नगरी के नाम से प्रसिद्ध है? राजस्थान का सूर्य नगरी के नाम से कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जोधपुर। राइट आंसर क्या होगा? जोधपुर। अगला क्वेश्चन दे रखा है राज्य वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों राजस्थान के वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे कृष्ण कुमार गोयल। कौन थे? कृष्ण कुमार गोयल। अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राजस्थान लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे एस के घोष। कौन थे? एस के घोष। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है मरुस्थल का प्रवेश द्वार कहलाता है। तो दोस्तों मरुस्थल का प्रवेश द्वार कहलाता है जोधपुर। कौन सा जिला कहलाता है? जोधपुर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, ग्रेनाइट नगरी के नाम से किस जिले को जाना जाता है? तो दोस्तों ग्रेनाइट नगरी के नाम से जालोर को जाना जाता है। किस जिले को जाना जाता है? जालोर को। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के किस जिले को सुवर्णगिरी कहते हैं? राजस्थान का कौन सा जिला है जिसको सुवर्णगिरी के नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जालोर को। राइट आंसर क्या होगा? जालोर। अगला क्वेश्चन दे रखा, बास्केटबॉल में कुल खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों बास्केटबॉल में कुल पांच खिलाड़ी होते हैं। कितने खिलाड़ी होते हैं? पांच। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, राजस्थान की वस्त्र नगरी कहलाती है। तो दोस्तों राजस्थान की वस्त्र नगरी भीलवाड़ा कहलाती है। कौन सा जिला कहलाता है? भीलवाड़ा। अगला क्वेश्चन दे रखा, राजस्थान का कौन सा जिला मैनचेस्टर के नाम से प्रसिद्ध है? तो राजस्थान का मैनचेस्टर है वह भीलवाड़ा जिला कहलाता है। कौन सा जिला? भीलवाड़ा। अगला क्वेश्चन दे रखा, राजस्थान का तालाबों व बांधों वाला जिला कौन सा है? तो राजस्थान का तालाबों व बांधों वाला जिला है भीलवाड़ा। कौन सा जिला है? भीलवाड़ा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, राजस्थान की संस्कृति राजधानी कहलाता है। तो राजस्थान की संस्कृति राजधानी जोधपुर कहलाता है। कौन सा जिला कहलाता है? जोधपुर। अगला क्वेश्चन दे रखा, ब्लू सिटी के नाम से प्रसिद्ध जिला कौन सा है? तो दोस्तों ब्लू सिटी के नाम से प्रसिद्ध जिला है वह जोधपुर है। कौन सा जिला है? जोधपुर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान की नामिक राजधानी कहलाता है। तो दोस्तों राजस्थान की नामिक राजधानी है वह जोधपुर कहलाता है। कौन सा जिला कहलाता है? जोधपुर। अगला क्वेश्चन दे रखा है, साल्ट सिटी के नाम से प्रसिद्ध है। तो दोस्तों साल्ट सिटी के नाम से सांभर, सांभर जयपुर है। सांभर जयपुर प्रसिद्ध है साल्ट सिटी के नाम से। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के हाईटेक सिटी कहलाती है। तो राजस्थान के हाईटेक सिटी है वह सीकर जिला कहलाता है। कौन सा? सीकर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, ताम्र युगीन सभ्यता की जननी कहलाती है। तो दोस्तों ताम्र युगीन सभ्यता की जननी गणेश्वर सभ्यता कहलाती है। कौन सी सभ्यता कहलाती है? गणेश्वर सभ्यता। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का राज्य नृत्य कौन सा है? तो दोस्तों राजस्थान का राज्य नृत्य है वह घूमर है। कौन सा नृत्य है? घूमर नृत्य। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का राज्य गीत कौन सा है? तो दोस्तों राजस्थान का राज्य गीत है वह केसरिया बालम है। कौन सा गीत है? केसरिया बालम। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो दोस्तों राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र है वह सेवर भरतपुर है। कौन सा है? सेवर भरतपुर। अगला क्वेश्चन दे रखा है, धातु नगरी के नाम से प्रसिद्ध जिला कौन सा है? तो धातु नगरी के नाम से प्रसिद्ध जिला है नागौर जिला। कौन सा जिला है? नागौर। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान की उपकाशी कहलाता है। राजस्थान की उपकाशी कौन सा जिला कहलाता है? तो दोस्तों नागौर है वह राजस्थान की उपकाशी कहलाती है, डीडवाना नागौर। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन था? तो राजस्थान के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष थे नरोत्तम लाल जोशी। कौन थे? नरोत्तम लाल जोशी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों राजस्थान के प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष कौन था? लाल सिंह शेखावत। कौन था? लाल सिंह शेखावत। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो दोस्तों क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का सबसे बड़ा जिला जैसलमेर है। कौन सा है? जैसलमेर। अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान के किस जिले में पेट्रोलियम के भंडार मिले हैं? तो दोस्तों राजस्थान के बाड़मेर जिले में पेट्रोलियम के भंडार मिले हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों राजस्थान में खेलों के विकास के लिए जो नेहरू युवा केंद्र की स्थापना हुई थी वह चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को हुई थी। कब हुई थी? चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। राइट आंसर हो जाएगा चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि आगे के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.